दोस्तों, साधारण रूप से प्रत्येक प्राणी में Kundalini सुषुप्त अवस्था में रहती है। ये सर्पाकार है तथा इसकी गति भी सर्प की ही तरह है। योगा अभ्यासी के शरीर में ये चक्रवात गोल चलती तथा शक्ति वर्धन करती है। कई विद्वानों का कहना है कि इसकी चाल प्रकाश की अपेक्षा कहीं अधिक तेज है। प्रकाश 18,500 मील प्रति सेकंड चलता है, लेकिन Kundalini की गति 34,500 मील प्रति सेकंड है। Kundalini Muladhara Chakra में स्थिर होकर सोई रहती है। दोस्तों, Muladhara Chakra शरीर के छह चक्राकार गतिमान शक्ति केंद्रों में से एक है। वर्तमान शरीर विज्ञान की दृष्टि से ये स्थान नाड़ियों के समूह हैं। इनके नाम क्रमशः मूलाधार स्वाधिष्ठान, Manipur अनाहत, Vishuddha तथा आज्ञा चक्र हैं। मूलाधार सुषुम्ना दंड के निम्न भागों में स्थिर होती है। Kundalini इसी स्थान पर सोई रहती है। Swadhisthana Chakra प्लीहा के पास स्थित होती है। इसके पास ही Manipurak Chakra है, जिसका स्थान नाभि है। Manipur के ऊपर हृदय स्थल पर Anahata Chakra होती है। दोस्तों, Vishuddha चक्र Anahata Chakra के ऊपर पाया जाता है। इसका स्थान कंठ है। थायराइड ग्रंथियां इसी से संबंधित है। Vishuddha चक्र के ऊपर आज्ञा चक्र होती है। ये दोनों भौहों के बीच में कपाल में स्थित है। पिनियल ग्लैंड तथा पिट्यूटरी बॉडी इससे संबंधित है। Kundalini जागृत होकर मेरुदंड के मध्य में स्थित सुषुम्ना मार्ग से होकर इड़ा नाड़ी पिंगला नाड़ी की सहायता से ऊपर की ओर प्रवाहित होकर इन षट चक्रों को प्रज्वलित और प्राण युक्त करती हुई अंत में सहस्रार में जाकर योगी को पूर्णावस्था की प्राप्ति करा देती है। दोस्तों, मेरुदंड में से होकर ऊपर जाते समय जिस जिस चक्र में से होकर यह गुजरती है, उस उस चक्र को ये जागृत करती तथा खोलती जाती है। Swadhisthana Chakra के जागृत होने पर मनुष्य सूक्ष्म स्तर के लोक में स्वच्छंद विहार करता है। Manipur की जागृति के साथ साथ आत्मरक्षा की शक्ति उसमें अधिक हो जाती है। Anahata Chakra के खुलते ही उसे अंतर्दृष्टि प्राप्त होती है। Vishuddha चक्र का जागृत होना दिव्य श्रुति का कारण है। आज्ञा चक्र के जागृत होते ही साधक को दिव्य दृष्टि प्राप्त हो जाती है। आज्ञा चक्र के ऊपर ब्रह्मरंध्र में सहस्रार चक्र है। सहस्रार चक्र का जागृत होना ही Kundalini साधक का परम लक्ष्य है। दोस्तों, सहस्रार चक्र के जागृत होते ही शरीर और आत्मा अपनी स्वतंत्र स्थिति को प्राप्त होते हैं। आत्मा शरीर से बाहर निकलकर मन चाहे स्थान पर जाकर और लौटकर पुनः उसी देह में प्रवेश कर सकती है। योग क्रियाओं द्वारा Kundalini जागृत कर षट चक्र रूप द्वारों को खोलते हुए मस्तिष्क में स्थित सहस्रार चक्र में उसे ले जाना ही योग की सिद्धि और सफलता है। दोस्तों, Kundalini के जागृत होने के साथ वेग उत्पन्न होने वाला प्रथम शब्द नाद है। नाद के तीन भेद हैं, महानाद, नादांत और निरोधिनी। नाद से प्रकाश होता है और प्रकाश का व्यक्त रूप महाबिंदु है। संपूर्ण चक्र कमल के आकार के माने गए हैं, लेकिन इनकी पंखुड़ियों की संख्या में अंतर होता है। Muladhara Chakra में चार दल, स्वाधिष्ठान में छह, मणिपूरक में दस, अनाहत में बारह, विशुद्धि चक्र में सोलह, आज्ञा चक्र में बीस और सहस्रार में एक हजार दल होते हैं। ये चक्र पंच तत्वात्मक हैं। मूलाधार स्वाधिष्ठान, Manipur अनाहत तथा Vishuddha चक्र क्रमशः पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु तथा आकाश के निदर्शक हैं।
सहस्रार को शून्य चक्र भी कहते हैं। दोस्तों, चलिए अब हम जानते हैं कि इन चक्रों का ध्यान करने से हमें क्या लाभ होता है। Muladhara Chakra का ध्यान करने से मनुष्य वक्ता, मनुष्यों में श्रेष्ठ, सर्व विद्याओं का जानने वाला आनंदित, आरोग्य तथा काव्य प्रबंध में चतुर होता है। Swadhisthana Chakra का ध्यान करने से अहंकार आदि विकार नष्ट होते हैं। इसका भेदन करने वाला साधक श्रेष्ठ योगी, निर्मोही तथा गद्य पद्य का कुशल रचयिता होता है। दोस्तों, Manipur चक्र का ध्यान करने वाला जगत का संहार और पालन करने में समर्थ होता है। ऐसे साधक के जिह्वा पर सरस्वती निवास करती है और वाक्य रचना में वह चतुर हो जाता है। Anahata Chakra को जागृत करने वाला साधक ईशत्व सिद्धि, योगीश्वरत्व, इंद्रिय जीतने वाला तथा परकाया प्रवेश शक्ति से संपन्न हो जाता है। दोस्तों, Vishuddha चक्र के ध्यान में लीन योगी ज्ञानवान, उत्तम वक्ता, शांतचित, त्रिलोकदर्शी, सर्वहितकारी, आरोग्य, चिरंजीवी तथा तेजस्वी होता है। आज्ञा चक्र के ध्यान से वाक्य सिद्धि प्राप्त होती है। सहस्रार का ध्यान करते ही योगी अमर मुक्त, उत्पत्ति पालन में समर्थ, आकाशगामी तथा समाधि युक्त होता है। दोस्तों, अंत में kundalini शक्ति जागृत होकर देह से कफ पित्तादि दोष एवं त्याज्य पदार्थों को नष्ट कर डालती है। उसके ऊर्ध्व गमन करते ही देह के तमाम कार्य प्रणाली बंद हो जाते हैं। हृदय तथा नाड़ी की गति भी बंद हो जाती है और Kundalini के सहस्रार में प्रवेश करते ही योगी मोक्ष प्राप्त करता है। इस प्रकार चक्रों का प्रकाश Kundalini जागृति का द्योतक है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। धन्यवाद।